बता दें, एक देश एक चुनाव के मामले पर मोदी सरकार गंभीरता के साथ विचार कर रही है। यही नहीं, बल्कि इसकी संभावनाओं पर विचार के लिए सरकार ने एक समिति का गठन तक कर दिया है, जिसके अध्यक्ष पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बनाए गए हैं और अब इस संबंध में जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। दरअसल केंद्र सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक संसद का विशेष सत्र भी बुलाया है, जिसका एजेंडा अभी तक तय नहीं बताया गया है। लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि शायद विशेष सत्र एक देश एक चुनाव को लेकर ही बुलाया गया है। हालाँकि सरकार की ओर से अब तक इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। वहीं संसदीय कार्य मंत्रालय के सूत्रों का कहना है कि जी ट्वेंटी देशों की मीटिंग के बाद ही विशेष सत्र का एजेंडा तय किया जाएगा, लेकिन अब समिति के गठन के बाद यह कयास और तेज हो गए हैं कि विशेष सत्र एक देश एक चुनाव पर चर्चा के लिए ही बुलाया गया है। वहीं संसद का विशेष सत्र बुलाने के इस फैसले से विपक्ष भड़क गया है, लेकिन अब सवाल ये है कि ये एक देश एक चुनाव क्या है, जिस पर हंगामा मचा हुआ है और पूरा विपक्ष एकजुट खड़ा है। दरअसल एक देश एक चुनाव का मतलब सीधा सा है कि देश में होने वाले सारे चुनाव एक साथ करा लिए जाए। आपको बता दें कि आजादी के बाद भी कुछ सालों तक लोकसभा और विधानसभा के चुनाव साथ साथ ही होते थे, लेकिन बाद में समय से पहले विधानसभा भंग होने और सरकार गिरने के कारण ये परंपरा टूट गई थी। लेकिन अब सीधा सा सवाल है कि इस One Nation One Election बिल को लागू कराने के क्या फायदे होंगे। तो बता दें, इस बिल के समर्थन के पीछे सबसे बड़ा तर्क यही दिया जा रहा है कि इससे चुनाव में खर्च होने वाले करोड़ों रुपए बचाए जा सकते हैं। इससे देश को काफी पैसों की बर्बादी से बचाया जा सकता है और इससे बार-बार चुनाव कराने के झंझट से भी छुटकारा मिल सकता है। आपको बता दें, बीते कुछ सालों में पीएम नरेंद्र मोदी कई बार लोकसभा चुनाव और राज्यों के विधानसभा चुनावों को साथ कराए जाने का सुझाव दे चुके हैं और अब इसी संबंध में पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में समिति बनाई गई है, जो एक साथ चुनावों के संबंध में विचार करेगी। इसके अलावा इस साल नवंबर और दिसंबर तक पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं। ऐसे में कयास ये भी लग रहे हैं कि अगर One Nation One Election पर मुहर लगती है तो फिर ये चुनाव भी टाले जा सकते हैं और शायद ये भी लोकसभा इलेक्शन के साथ ही हों।
हमारे इस वीडियो पर आप भी अपनी राय हमें comment कर कर ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना न भूलें और ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी जानकारी जानने के लिए आज ही INN digital media को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।